क्या ड्रग सिंडिकेट्स का नया केंद्र बन रहा है राज्य हरियाणा? आइए समझते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का sanskriti ias के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है शुभम और हम सभी जानते हैं कि नशा समाज और स्वास्थ्य दोनों के लिए ही हानिकारक है और ये भी बहुत अच्छे से समझते हैं कि पूरे भारत में सबसे ज्यादा नशा पंजाब राज्य में देखने के लिए मिलता है। अब हरियाणा पुलिस द्वारा कुछ डाटा रिलीज किया गया है जो कि नशे से जुड़ा है और उन व्यक्तियों से जुड़ा है जो इसका सेवन और बेच दोनों ही रहे हैं। आइए समझते हैं क्या है, किस प्रकार डेटा। अगर हम वर्तमान वर्ष साल दो हज़ार चौबीस की ही बात करें और बात करें एक जनवरी से लेकर दस जुलाई दो हज़ार चौबीस तक की, तो हरियाणा पुलिस द्वारा कुल एक सौ बहत्तर केसेस को रजिस्टर्ड करा गया है। साथ ही इससे जुड़े व्यक्ति और अपराधी जो हमें देखने के लिए मिल रहे हैं उनकी संख्या है दो सौ उनसठ और इन दो सौ उनसठ व्यक्तियों के पास एक हैवी अमाउंट में नशीले पदार्थ देखने के लिए मिले हैं, जिनमें से गांजा, पॉपी स्ट्रॉ और अफीम है, हीरोइन है। जैसे अगर हम बात करें इन मामलों में दो दशमलव सात किलोग्राम हीरोइन है, तीन हजार दो सौ नौ किलोग्राम गांजा है, साथ ही पाँच हज़ार पाँच सौ पैंसठ पॉइंट तीन किलोग्राम पॉपी स्ट्रॉ है। पॉपी स्ट्रॉ सबसे ज्यादा हमें देखने के लिए मिली है हरियाणा राज्य के अंदर। साथ अगर हम बात करें, पुलिस ने ड्रग सिंडिकेट्स के लिए हरियाणा तक पहुंचने के लिए एक नया पैटर्न भी फाइंड आउट करा है कि किस प्रकार हरियाणा राज्य के अंदर नशा प्रवेश कर रहा है, जिनमें से नेपाल से चरस, दिल्ली से हीरोइन, उड़ीसा से गांजा, बिहार और झारखंड से अफीम, राजस्थान से पॉपी स्ट्रॉ जैसे पदार्थ अब हरियाणा में प्रवेश कर रहे हैं। जैसे हम सभी समझ रहे हैं कि पंजाब राज्य में सबसे ज्यादा नशा है और पंजाब राज्य में जो नशा प्रवेश कर रहा है वो पाकिस्तान से और हम कह सकते हैं पश्चिमी सीमा से प्रवेश कर रहा है। अब हमारे भारत में अब नशा जो है वे नेपाल से भी प्रवेश कर रहा है। तो नारकोटिक सब्सटेंस पाकिस्तान से पंजाब और फिर पूरे देश के अंदर ये जो सब्सटेंस है वे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। साथ ही अब नेपाल से भी अन्य रास्ते जो है वे बनाए जा रहे हैं। समझ लेते हैं कि क्या होते हैं ड्रग्स सिंडिकेट्स। ये एक ऐसे अवैध संगठन होते हैं जो बनाए जाते हैं कि कंट्रोल किया जाएगा drugs के डिस्ट्रीब्यूशन और प्रोडक्शन को, बट ऐसा कुछ नहीं होता, अवैध होते हैं तो ये और इलीगली तरीके से काम करते हैं। साथ अगर हम बात करें तो इनका कार्य क्या होता है, प्रमुख कार्य कि पूरे समाज में क्या करना, नशे को फैलाना। दूसरा इनका अहम कार्य और सबसे ज्यादा मुनाफा करने वाला और इनका जो एम होता है वो होता है कि मुनाफा, यानी कि वित्तीय मुनाफा प्राप्त करना। जितना ज्यादा drug सप्लाई होगा उतना ज्यादा मुनाफा जो है सप्लायर्स को और अदर व्यक्तियों को जो प्रोड्यूस करके दे रहे हैं उन्हें मिलेगा। अगर हम इसे समझे तो मिर्जापुर वेब सीरीज से हम इसको बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। तो मिर्जापुर वेब सीरीज में नारकोटिक सब्सटेंस का व्यापार, सप्लाई जिस प्रकार उस सीरीज के अंदर करी गई। आप समझ लेते हैं कि ड्रग सिंडिकेट्स के लिए हरियाणा केंद्र क्यों बन रहा है। तो देखिए, हम समझते हैं कि पंजाब राज्य से सीमा साझा होती है हरियाणा राज्य की और हरियाणा से दिल्ली की भी। तो यहाँ पर एक चेन चल रही है जो कि बॉर्डर के साथ चल रही है। तो सबसे पहला रीजन अगर हम बात करें, राज्य का जुड़ा होना और सीमा साझा करना। पार्टी कल्चर, आज हम सभी देख रहे हैं कि पार्टीज के अंदर खाने से ज्यादा हमें drugs का कल्चर देखने के लिए मिल रहा है और सबसे ज्यादा युवाओं के अंदर हमें देखने के लिए मिल रहा है। उसके बाद बात की जाए, सप्लाई चेन के मार्ग को आसान बना देता है। ये दोनों चीजें, पार्टी और जो बॉर्डर टच हो रहे हैं, वो दोनों इन चीजों को आसान बना रहे हैं ताकि पहुंचा जा सके। साथ ही पिछले वर्ष में अठारह प्रतिशत तक की सप्लाई जो है वो इंक्रीज होती दिखाई दी है। इसके बाद बात करें तो सबसे ज्यादा आकर्षण युवाओं के अंदर है नशे को देखते हुए। साथ अगर हम बात करें हरियाणा राज्य में कहां कहां सबसे ज्यादा नशा देखने के लिए मिल रहा है, कौन कौन से जिले में, तो हिसार, सिरसा, रोहतक, फतेहाबाद, अंबाला, पानीपत, करनाल, कुरुक्षेत्र, सोनीपत, नूंह जैसे जिलों के अंदर सबसे ज्यादा नशा देखने के लिए मिल रहा है और वह हम कह सकते हैं नशा बढ़ रहा है। अब समझते हैं क्या क्या प्रयास किए जा रहे हैं। तो जैसे कि ड्रग रैकेट्स हैं उन पर कार्यवाही की जा रही है लगातार पुलिस द्वारा और हरियाणा पुलिस द्वारा। इसके बाद अगर हम समझे साल दो हज़ार तेईस के अंदर क्या क्या कार्य किया गया, तो तीन सौ बीस कमर्शियल क्वांटिटीज केसेस का पता लगाया गया और साथ ही लोग अरेस्ट किए गए पाँच सौ तिरसठ, जो अपने आप में एक बढ़ता हुआ क्रम है। इसके बाद अगर हम बात करें तो राज्य स्तर पर आप सभी की नार्को कोऑर्डिनेट कमिटीज का गठन किया जा रहा है ताकि निगरानी रखी जाए इन सप्लाईज पर। इसी के साथ साथ हम बात करें तो एप्लीकेशंस भी बनाई जा रही है ताकि केसेस को, एरियाज को रजिस्टर्ड करा जाए उसके अंदर, जैसे कि प्रयास और साथी ऐप। इसके बाद अगर हम बात करें लोगों को जागरूक बनाने के लिए अलग अलग अभियान चलाए जा रहे हैं। साथ ही अगर हम बात करें नशा मुक्ति केंद्र बनाए जा रहे हैं और साल दो हज़ार तेईस में इस नशा मुक्ति केंद्र के अंदर करीबन एक लाख रजिस्ट्रेशन जो है वह देखने के लिए मिले हैं साल दो हज़ार बाईस के अंदर, क्योंकि तेईस में ये काम किया गया तो बाईस का ये डेटा है। उसके बाद अगर हम बात करें भारत में drugs का आगमन होता कैसे, भारत में drugs पहुंच कैसे रहा है, जैसे हम समझे अपने पूरे भारत को, इधर वाले मैप को, तो यहाँ पर हम सभी देख रहे हैं कि अगर हम भारत को बीचों बीच डिवाइड करें और इस तरीके से समझे तो सबसे ज्यादा हमें पश्चिमी तरफ से व्यापार देखने के लिए मिल रहा है, जैसे कि यहाँ पर पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान, ये मेजर एरियाज हैं जहां से भारत के अंदर drug सप्लाई हो रही है और भारत में सबसे ज्यादा पंजाब राज्य के अंदर ये नशा देखते हैं हम लोग जब आता है, उसके बाद पूरे भारत में डिस्ट्रीब्यूट है। अच्छा, अगर हम पूर्वी तरफ से बात करें तो थाईलैंड, लाओस, म्यांमार, इसलिए इसे गोल्डन लाओस ट्रायंगल भी जो है वे कहा गया है। प्रॉपर म्यांमार भी इसके अंतर्गत इंक्लूड हो रहा है। अच्छा, अब समझ लेते हैं कुछ एज ग्रुप्स हैं जहां पर नशा सबसे ज्यादा देखने के लिए मिलता है। आपको क्या लगता है, क्या एक यंगस्टर ही केवल नशा कर रहा है या फिर कोई एक अच्छी उम्र का व्यक्ति ही नशा कर रहा है? तो ऐसा नहीं है। दस वर्ष से लेकर पचहत्तर पचहत्तर वर्ष तक की आयु में नशा देखने के लिए मिलता है। यह एक हैरानी की बात है। और हम सभी देखते हैं अगर दस वर्ष की बात करेगी तो ज्यादातर स्लम एरियाज के अंदर हमें नशा देखने के लिए मिलता है। और यंगस्टर्स में तो फिर वही कि जिसके पास पैसा है उस प्रकार वह नशे की ओर जा रहा है। हर कोई नहीं, बट जो हाँ जा रहा है उसकी बात यहाँ पर करी जा रही है। अब सबसे ज्यादा अगर हम बात करें तो हमें पूर्वी क्षेत्र की तरफ नशा देखने के लिए मिलता है और हमें पश्चिमी क्षेत्र की तरफ नशा देखने के लिए मिलता है। और इसमें एज ग्रुप सबसे ज्यादा हमें अगर पूर्वी की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश की तरफ हो गया हमारे पास, असम हो गया, यानी कि पूर्वी जो सेवन सिस्टर्स वाली तरफ है वहां पर हमें देखने के लिए मिलता है। और इधर गुजरात, पंजाब, हरियाणा की तरफ हमें नशा देखने के लिए मिल रहा है। है तो ऑल ओवर बट मेजरली यहाँ से। अच्छा, बात करी जाए क्या कोई कानून, क्या कोई प्रावधान है drug से जुड़ा हुआ? जी हाँ, बिल्कुल है। तो narcotic drugs and psychotropic substance अधिनियम नाइनटीन एटी फाइव के तहत ये बताया गया है कि कोई व्यक्ति अगर नशा करता है तो मिनिमम उसे दस वर्ष की सजा है और मैक्सिमम बीस वर्ष की सजा है, यानी कि आधी जिंदगी तो वो जेल में ही गुजार देगा। साथ ही उस पर एक लाख तक का जुर्माना जो है वे भी है। अच्छा, एक सवाल आप सभी के लिए कमेंट सेक्शन में आप सभी जरूर बताइएगा। बाकी आप सभी से मिलते हैं एक और अन्य वीडियो में।